Hello everyone, AZAD HIGH SCHOOL की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। बच्चों, आज मैं आपको CLASS 3RD का लेसन नंबर 3 पढ़ाने जा रही हूँ। आज जो मैं आपको कहानी पढ़ाने जा रही हूँ, इस कहानी का नाम है सही जगह पर। ये कहानी एक माँ और बेटी पर आधारित की गई है। इस कहानी में बेटी का नाम रिमझिम है। इस कहानी में ये बताया गया है कि जो रिमझिम है वो अपना सामान कभी भी सही जगह पर नहीं रखती है, इधर उधर फेंक देती है और जब उसे उस सामान की ज़रूरत होती है तो उसे वो नहीं मिलता है क्योंकि वो इधर उधर फेंक देती है। जब वो सामान ढूंढती है तो उसे जब नहीं मिलता है तो उसे बड़ा गुस्सा आता है, वो चिड़चिड़ी सी हो जाती है और रोने भी लगती है और उसके और उसे स्कूल के लिए भी देरी हो जाती है। फिर उसकी माँ उसकी मदद करती है। एक दिन रिमझिम की माँ ने यह निश्चय किया कि वे रिमझिम को समझाएगी कि वे अपना सामान सही जगह पर रखे, नहीं तो उसे ऐसे ही परेशानी होगी और स्कूल जाने में भी देरी हो जाएगी। इस कहानी में यही बताया गया है कि अगर हम अपना सामान निश्चित जगह पर नहीं रखेंगे तो हमें सामान ढूंढने पर परेशानी होगी और गुस्सा भी आएगा। जैसे कि बच्चों का सामान होता है बैग, पानी की बोतल, जूते, यूनिफॉर्म और ड्रेस वगैरह। अगर सही जगह पर रखेंगे तो जब वे स्कूल जाएंगे तो उन्हें परेशानी नहीं होगी और वे समय पर स्कूल भी पहुंच जाएंगे। रिमझिम की माँ जब उसे ये सारी बात समझाती है तो उसे सब समझ आ जाता है और फिर वे वैसा ही करती है। तो बच्चों, अब मैं आपको कहानी पढ़कर सुनाऊंगी, आपने इसको ध्यान से सुनना है और समझना भी है। मम्मी, मेरी टाई कहाँ है? रिमझिम ने टाई ढूंढते हुए माँ से पूछा। रिमझिम के कमरे में आते ही मम्मी क्रोध में भर गई। ये क्या किया तुमने, सारा सामान उलट पुलट कर दिया। मैं क्या करूं मम्मी, मैं अपनी टाई ढूंढ रही थी, रिमझिम ने रुआंसे स्वर में कहा। क्या देखो शब्द पिटारा, क्रोध होता है गुस्सा, रुआंसा स्वर रोने का स्वर यानी कि रोने की आवाज़। रिमझिम के स्कूल जाने का समय हो रहा था। किसी भी समय स्कूल बस आने ही वाली थी। अच्छा चलो तुम नाश्ता करो, मैं तुम्हारी टाई ढूंढ देती हूँ, माँ ने घड़ी की ओर देखते हुए कहा। रिमझिम नाश्ता करने बैठ गई। माँ ने इधर उधर ढूंढा पर टाई कहीं नहीं दिखी। रिमझिम ने सारा सामान बिखेर दिया था। ऐसे में कमरे में टाई ढूंढना और भी मुश्किल हो गया। अचानक माँ की नज़र मेज़ के नीचे गई। टाई का एक सिरा मेज़ के नीचे से झांक रहा था। सिरा होता है एक हिस्सा।
माँ ने टाई को उठाकर झाड़ा, जल्दी से उस पर प्रेस की और रिमझिम को पहना दी। टाई देखकर रिमझिम खुशी से माँ के गले लग गई। अब तक स्कूल बस भी आ गई चुकी थी। रिमझिम स्कूल चली गई। माँ ने मन ही मन सोचा कि आज वे इस बारे में रिमझिम से अवश्य बात करेगी। अवश्य होता है ज़रूर। ये सोचकर वे अपने काम में लग गई। दोपहर को रिमझिम आई। माँ ने उसे खाना दिया और वहीं वे भी उसके पास बैठ गई। उन्होंने पूछा, रिमझिम आज तुमने अपनी टाई, जूते, पानी की बोतल, ड्रेस वे बस्ता कहाँ रखे हैं? पड़े होंगे वहीं कहीं कमरे में, रिमझिम ने लापरवाही से जवाब दिया। देखो रिमझिम, आज सुबह स्कूल जाने के समय जब तुम्हें टाई नहीं मिल रही थी तो तुम कितनी परेशान थी, पर तुमने उससे कुछ भी नहीं सीखा। आज भी तुम अपनी चीज़ें सही जगह पर नहीं रखी। केवल अपनी इसी आदत के कारण रोज़ सुबह तुम चिड़चिड़ा व्यवहार करती हो। सुबह की शुरुआत तो ख़राब हो ही जाती है, साथ ही स्कूल के लिए भी देर हो जाती है। मुझे क्या करना चाहिए मम्मी? रिमझिम ने पूछा। देखो, हर चीज़ को रखने की एक जगह निश्चित करो। अपना सारा सामान उसी जगह पर रखो और जब ज़रूरत हो वहीं से उठा लो, माँ ने समझाया। रिमझिम ने सोचा, माँ ठीक ही तो कह रही है, आज से मैं अपनी सारी चीज़ें ठीक जगह पर रखूँगी, रिमझिम ने मुस्कुराते हुए माँ से कहा। ये सुनकर माँ ने उसके सिर पर हाथ फेरा और अपने हाथों से उसे खाना खिलाने लगी। अब देखो इसकी अभ्यास के लिए पाठ ज्ञान, श्रुतलेख, ये कठिन शब्द हैं जिसकी आपने लिख के भी प्रैक्टिस करनी है और बोलना भी है। टाई, क्रोध, लापरवाही, मुश्किल, प्रेस, शुरुआत, ड्रेस, चिड़चिड़ा व्यवहार। मुख से क पाठ, रिमझिम ने अपनी माँ से क्या पूछा? रिमझिम ने अपनी माँ से पूछा कि मेरी टाई कहाँ है? ख पाठ, रिमझिम रुआसी क्यों हो गई थी? रिमझिम रुआसी इसलिए हो गई थी क्योंकि बहुत ढूंढने पर भी उसकी टाई नहीं मिल रही थी। ग पाठ, रिमझिम के स्कूल से लौटने के बाद माँ ने रिमझिम से क्या पूछा? रिमझिम के स्कूल से लौटने के बाद माँ ने रिमझिम से पूछा कि बेटा तुम्हारी टाई, तुम्हारा बस्ता, पानी की बोतल और जूते तुमने कहाँ रखे हैं? आगे घ पाठ, हमें अपनी सारी चीज़ें कैसे रखनी चाहिए? हमें अपनी सारी चीज़ें सही जगह पर यानी कि निश्चित जगह पर रखनी चाहिए। आगे देखो, कलम से क पाठ, रिमझिम क्या ढूंढ रही थी? सही उत्तर है टाई। ख पाठ, रिमझिम स्कूल से कब लौटी? उत्तर है दोपहर को।
ग पाठ, हर चीज़ को रखने के लिए क्या निश्चित करनी चाहिए? उत्तर है जगह। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। ये सारे उत्तर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आगे देखो, दिए गए कथन को कहानी के आधार पर क्रम से लगाओ। ये कथन जो है ये आगे पीछे दिए गए हैं, आपने कहानी दोबारा पढ़नी है और फिर देखना है कि पहला कथन कौन सा बोला गया है। ऐसे ही आपने इसको क्रमबद्ध करके इधर जो खाली स्थान दिए गए हैं इधर लिखने हैं। आगे देखो, भाषा और व्याकरण। शब्दों में प्रयुक्त वर्णों को अलग-अलग कर लिखने की विधि को वर्ण विच्छेद कहते हैं। जैसे टाई, या आपने जो वर्ण है उनसे मात्राओं को अलग करना है। जैसे ट आ, आ को अलग कर दिया ट से और आ लिख दिया, और ई स्वर है तो वो वैसे का वैसा ही आ जाएगा। ऐसे ही ड्रेस, ड फिर र फिर ए फिर स फिर अ, ऐसे ही ये दिए गए शब्दों के वर्ण विच्छेद करने हैं। यह भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। शब्द के जिस रूप से पुरुषवाची होने का ज्ञान होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं, जैसे रोहन, पिता आदि। शब्दों के जिस रूप से स्त्रीवाची होने का ज्ञान होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे रिमझिम, माँ आदि। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों को अलग-अलग करके लिखो। बकरी, मामा, शेर, मम्मी, दादी, भेड़िया, चीता, मछली। अभी हमने देखने हैं इसमें पुल्लिंग कौन से हैं और स्त्रीलिंग कौन से हैं, ये अलग-अलग करने हैं। इसमें पुल्लिंग है मामा, शेर, भेड़िया, चीता। स्त्रीलिंग है बकरी, मम्मी, दीदी और मछली। आगे र के रूप को समझो और शब्द लिखो। जैसे पार्क दिया है, इसमें ये वाली र की मात्रा लगानी है। तो एक उदाहरण उन्होंने दिया है, दो दो आपने खुद करने हैं। जैसे एक और आ जाएगा धर्म, कर्ज, प्रेस, ऐसे आ जाएंगे चक्र, उम्र, ड्रेस, ट्रक और ड्रम। पाठ से चुनकर अनुस्वार और अनुनासिक वाले शब्द लिखने हैं, जैसे मे, ये बिंदु वाले और चंद्रबिंदु वाले, ये आपने खुद करने हैं। Thank you.